Hey guys my name is Amrita. इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए दो ऐसे हैक लेके आई हूँ जो बहुत ही यूज़फुल है और विंटर के लिए तो ख़ास तौर से विंटर में हमारी स्किन जो है बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है। बार बार जो है क्रीम लगाना पड़ता है लो, लोशन लगाना पड़ता है। लोशन लगाने के एक दो घंटे बाद भी हमारी स्किन दोबारा ड्राई लगने लग जाती है। तो इस चीज़ को दूर करने के लिए एक मैं ऐसा हैक लेके आई हूँ जो मैं अभी आपको बना के दिखाऊँगी कैसे बनाते हैं और किस चीज़ से बनाते हैं। दूसरा, सर्दियों में हमारी हमारे जो लिप्स है बहुत ज़्यादा रूखे और ड्राई हो जाते हैं, कई बार क्रैक भी पड़ जाते हैं। तो उसके लिए एक लिप बाम बनाएँगे हम और मैं दिखाऊँगी कैसे बनेगा वो लिप बाम। और ये जो लिप बाम है, जैसे कि हम मार्केट से ख़रीद के लेके आते हैं, वो थोड़ा ऑयली होता है और सारा टाइम थोड़ा ऑयल ऑयल सा फील होता है, ऑयली दिखता भी है। ये लगाने के बाद बहुत मैट लुक देता है और आपके लिप्स को जो है बहुत ज़्यादा सॉफ्ट कर देता है। इनफैक्ट अगर आप रिमूव भी करती हैं कि जो लिप्स है वो ब्लैक नहीं होंगे, एकदम सॉफ्ट लगेंगे आपको। चलिए अब मैं आपको करके बना के दिखाती हूँ कैसे बनाते हैं और किन चीज़ों से बनाते हैं। उसके लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए होगा, ये ग्लिसरीन चाहिए होगा आपको, जो मार्केट में इजीली अवेलेबल है। एक बाउल में मैंने एक बाउल लिया है, इस बाउल में थोड़ा सा आपको ग्लिसरीन मिक्स करना है। थोड़ा सा मैंने ग्लिसरीन डाला है। अब इस ग्लिसरीन में मैं ये मैंने ब्लशर रखा हुआ है, कोई भी ब्लश कोई भी ब्लशर आप यूज़ कर सकते हो, जैसा आपको कलर चाहिए, चाहे तो आप ब्राउन भी यूज़ कर सकते हो। ये जो ये ब्लशर है जो मेरे एक पैलेट में पैलेट जो है टूट गया था तो मैंने इसे इसमें सेव करके रखा था, कल ही टूटा था। तो अब मैं ये जो ब्लशर है इसमें डाल दूंगी थोड़ा सा। डालने के बाद इसे मैं जो है इस ब्रश की मदद से मिक्स कर रही हूँ, इस ब्रश की मदद से मैं इसे मिक्स कर रही हूँ। मिक्स करने के बाद ये कुछ ऐसा पेस्ट बनेगा। आप कोई भी अपने अकॉर्डिंग कोई भी ब्लशर का, अपने अकॉर्डिंग कोई भी ब्लशर का कलर यूज़ कर सकती हैं। और अब अब आप सोचे होंगे कि जो ग्लिसरीन है वो तो थोड़ा मीठा होता है, लगने के बाद बहुत स्टिकी और चिपचिप फील होगा, ऐसा कुछ फील नहीं होता। लगने के बाद एकदम ड्राई हो जाता है ये, और उसके बाद भी आपको लिप्स जो है बहुत सॉफ्ट फील होगा और आपको लगेगा ही नहीं कि आपने कुछ जो है लगाया है लिप्स पे। बाद ये जो पेस्ट बनाया है आप किसी भी छोटे से छोटे से डिब्बे में इसे स्टोर करके रख सकते हैं चार से पाँच दिन के लिए, और आप इसे फिंगर से ही यूज़ कर सकते हैं, जैसे मैं आपको लगा के दिखाती हूँ।
ये देखिए कितना प्यारा सा कलर लग रहा है। एक दो सेकेंड के लिए आपको लगेगा थोड़ा सा स्टिकी, उसके बाद आपको बिल्कुल फील भी नहीं होगा कि आपने लिप्स में कुछ लगाया है। ये मेरा था फर्स्ट हैक। सेकेंड जो ड्राई स्किन के लिए हम लोशन लगाते हैं तो एक दो घंटे बाद स्किन ड्राई लगती है, री एप्लीकेशन करना पड़ता है। उसके लिए ये जो आ, मैं बता रही हूँ ये बहुत ही अमेजिंग है। आपको इसे रात को सोने से पंद्रह मिनट पहले यूज़ करना है और नहाने के तुरंत बाद भी यूज़ कर सकते हो आप इसे। आपको उसके लिए भी ये ग्लिसरीन ही चाहिए होगा। ग्लिसरीन की जो बॉटल है इसे मैं हाफ कर लूँगी दूसरे बाउल में। हाफ करने के बाद जितना ये बचा है इतना ही हाफ मैं ये रोज़ वाटर, डाबर का रोज़ वाटर मिक्स करूंगी। जितना मैंने ग्लिसरीन लिया है उतना ही मैं इसमें रोज़ वाटर मिक्स करूंगी। इसके बाद इस बॉटल को अच्छे से शेक कर ले। अगर आपकी स्किन सर्दियों में भी बहुत ज़्यादा टैन होती है तो आप इसमें दो से तीन ड्रॉप लेमन जूस डाल सकते हैं, जिससे आपकी टैनिंग भी रिमूव हो जाएगी। और इसे जो है इस ये जो लोशन बना है एक लिक्विड को आप रात को सोने से पंद्रह मिनट पहले अपनी पूरी बॉडी पे, इवन आप फेस पे भी लगा सकते हैं, जिससे आपका नेचुरल ग्लो भी क्रिएट होता है। अगर आप रेगुलर इसे यूज़ करते हैं तो बहुत ही अमेजिंग है। आपको इसको यूज़ करना भी बहुत इजी है, मैं आपको करके दिखाती हूँ। अभी मेरी स्किन जो है ये दिख रहा होगा आपको कितनी ड्राई लग रही है, फिंगर से ऐसे करते ही वाइट दिख रही है। पता नहीं आपको कैमरे में दिख रहा है या नहीं दिख रहा। आपको इसको ऐसे लेना है, बहुत ज़्यादा लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है इसको, थोड़ा सा ले ले ऐसे और फिर ऐसे करके पूरे हाथ में अच्छे से, पूरे हाथ में इस तरह से लगा सकते हैं। अब देखना मैं इसमें फिंगर से ऐसे कर रही हूँ तभी ये वाइट नहीं हो रहा, और पहले ऐसे करने पे फिंगर से तो वो बहुत वाइट लग रहा था। चाहे तो ये ये जो है ये तो एक महीना भी चल जाता है, आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं। एक स्प्रे बॉटल में रख लें या तो अपने बैग में भी कैरी कर सकते हैं, ऑफिस में भी बैठे बैठे अगर आपको लगे। वैसे तो ये लगाने के बाद आपको चार से पाँच घंटे तक आपको ड्राइनेस बिल्कुल भी फील नहीं होता है। आप इसे लगा सकते हैं, नहीं एक तो सुबह लगा लें, दूसरा जो है सोने से पहले लगा लें। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है, मेरे ये दो हैक पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियोस को लाइक करें और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएँ कि आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी। और प्लीज़ ये यूज़ करके देखना, ये हंड्रेड परसेंट इफ़ेक्टिव है क्योंकि मैं खुद भी यूज़ करती हूँ। पूरे विंटर में मैं लोशन कोई भी नहीं लगाती हूँ, मैं ये लोशन ये इसका लिक्विड बना के रखती हूँ और यही यूज़ करती हूँ। Thank you for watching this video. Bye.